Hello everyone, a very good evening to all of you here. I am Divya sharma और आज हम लोग एक प्रेसी राइटिंग करने वाले हैं और चार इम्पॉर्टेंट फाइनेंस की स्कीम्स करने वाले हैं जो काफ़ी इंटर रिलेटेड हैं। प्रधानमंत्री जनधन योजना, जीवन ज्योति बीमा योजना, सुरक्षा बीमा योजना और अटल पेंशन योजना। ये पता नहीं यहाँ पे चला गया, बट एनीवे ये स्कीम्स हैं और प्रेसी है। प्रेसी में भी एक स्कीम ही है। आज हम लोग स्वामित्व स्कीम डिस्कस करने वाले हैं। उसके अलावा ये जो मैंने उठाया हिंदू बिजनेस लाइन से ये आर्टिकल लिया है, ये आर्टिकल अपने आप में काफ़ी चैलेंजिंग है प्रेसी पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इसका जो अरेंजमेंट है वो बहुत ज़्यादा ल्यूसिड अरेंजमेंट नहीं है। आपको थोड़ा सा इसका अरेंजमेंट ट्विस्ट करना पड़ेगा while you write the final précis. Okay, तो अब हम आज फटाफट ये शुरू करते हैं। क्या है कि मेन चैलेंज फॉर स्वामित्व क्या है, ये शुरू ही ऐसे कर रहा है, is to ensure centre state coordination and smooth working of dispute settlement systems. ये स्कीम है क्या, सबसे पहले ये जानने के लिए आपको ये वाला पैराग्राफ पढ़ना चाहिए। इसका फुल फॉर्म है स्वामित्व का the survey of villages and mapping, the survey of villages and mapping with improvised technology in village areas. ये स्वामित्व की फुल फॉर्म है, survey of villages, survey of villages and mapping with improvised technology in village areas. ये स्वामित्व की फुल फॉर्म है। इसका मेन एम क्या है, देख ही रहे हैं आप, मैपिंग करना और सर्वे करना, तो और टेक्नोलॉजी के साथ। तो प्लान है इसका सारे rural properties, all rural properties को सर्वे करना, ड्रोन्स मतलब टेक्नोलॉजी में ड्रोन्स यूज करते हुए, और जीआईएस बेस्ड जो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन सिस्टम है उसके बेस्ड मैप्स बनाना हर विलेज के। ठीक है, तो ये प्रोसेस शुरू कैसे होता है, एक एमओयू साइन किया जाता है between the survey of India and the state governments. ये एमओयू साइन होता है, तो इसीलिए ये जो पहली लाइन है ये बोली गई है कि सेंटर स्टेट कोऑर्डिनेशन बहुत ज़्यादा इसके लिए इम्पोर्टेंट है इस पर्टिकुलर स्कीम के लिए। और the SOI, the survey of India will use technology for topographical mapping, जैसे कि सैटेलाइट इमेजरीज यूज होंगी और ड्रोन प्लेटफॉर्म्स यूज होंगे। और इस फाइनेंशियल ईयर के दौरान जो है स्कीम इंप्लीमेंट की जा रही है एक लाख विलेजेस में अक्रॉस एट स्टेट्स। वो एट स्टेट्स के नाम इसमें दिए हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं, महाराष्ट्र, कर्नाटका, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, पंजाब, राजस्थान। इनमें मेजर मेजर ये बड़े बड़े स्टेट्स हैं, इनमें वन लाख विलेजेस करीब कवर हो जाएँगे। एंड uh, तो two thousand twenty three twenty four तक इसका एम है कि सारे के सारे विलेजेस जितने हैं हमारे कंट्री में six point six lakh villages cover हो जाएं। और फिजिकल वेरिफिकेशन और डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के बाद हर एक विलेजर को, हर एक लैंड ओनर को उसका एक संपत्ति पत्रक मिलेगा, मतलब जिसको प्रॉपर्टी कार्ड भी कहते हैं।
और डिजिटल प्लेटफॉर्म से अवेलेबल किया जाएगा या फिर हार्ड कॉपीज़ के तौर पे दिया जाएगा। तो ये बेसिकली ये स्कीम है, ठीक है। सर्वे करना और उसके मैप्स बनाना और उन मैप्स के हिसाब से जियो टैग करना हर लैंड और प्रॉपर्टी को, और एक क्लियर और ट्रांसपेरेंट मैकेनिज्म देना हर लैंड को टैग करते हुए। उसके अलावा comprehensive digital mapping of rural land categories, agricultural, residential and commons will help rural raise rural productivity and incomes. तो ये पहले इसमें बता दिया मैंने आपको कि ये स्कीम है क्या, फिर स्कीम के फ़ायदे क्या क्या होंगे, ये इस पैराग्राफ में है। इससे रूरल प्रोडक्टिविटी और इनकम्स बढ़ेंगी। इंडिविजुअल फार्मर्स जिनको लैंड लेने में या देने में लीज पे प्रॉब्लम होती है वो कॉन्फिडेंटली ये काम कर पाएंगे। क्योंकि देखिए अगर आपको लेना है, आपको ये भी नहीं पता कि वो एक्चुअली किसका है। आपने सपोज एक फार्मर है ए, उसने कोई लैंड ले लिया, ठीक है, वो लैंड उसने लिया है बी से, लेकिन बी इसका राइटफुल ओनर नहीं है, वो बी को रेंट दे रहा है, सब कुछ दे रहा है। एक दिन कोई एक थर्ड पर्सन आ जाए सी और बोले कि ये लैंड जो है बी का नहीं है, मेरा है, और वो ए को बोले कि अभी तक का रेंट दो या ये करो, तो ए को डर लगेगा ऐसे केस में लीज इन करने में, ठीक है। तो लीज इन करने में प्रॉब्लम होती है। उसके अलावा लीज आउट करने में भी होती है कि इसने मान लो बी ने ए को कब्जे दे रखा था और ए ने जाके इस पे कब्जा ही कर लिया बिल्कुल लैंड पे, वो छोड़ने कोई रेडी नहीं है, उसके पास कोई पेपर नहीं होगा प्रूव करने के लिए, कुछ नहीं होगा, ठीक है। एक सेकेंड, ये क्या हो गया, हम्म, सॉरी, हम्म, उसके पास कोई प्रूफ तो होगा नहीं। फिर availability of institutional credit is constrained by the absence of proper land records. Institutional credit भी नहीं मिल पाता अगर आपके पास प्रॉपर लैंड रिकॉर्ड्स ना हो। तो इससे क्या होगा, डिजिटाइजेशन से लैंड रिकॉर्ड आपके पास होगा, आपके पास एक प्रॉपर पेपर होगा जो बताएगा कि ये लैंड आपका ही है, इस वजह से आपको जो है क्रेडिट लेने में, लोन लेने में आसानी होगी। और डिजिटाइजेशन जो है एग्रीकल्चरल लैंड का ऑलमोस्ट हो चुका है, 90% तक हो चुका है। तो इससे क्या हुआ है, जो रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज़ हैं उसका डिमार्केशन अभी भी एक इशू है। And digitization of agricultural land records is contributed to implementation of PM Kisan Samman Nidhi Yojana. Already proof किया है कि एग्रीकल्चरल लैंड रिकॉर्ड्स होने की वजह से किसान सम्मान निधि योजना की इम्प्लीमेंटेशन में काफ़ी ज़्यादा मदद मिली है। लेकिन जो कॉमन इम्यूनिटीज़ हैं वो लैक ऑफ डिमार्केशन से भी इम्पैक्ट होती हैं। क्यों? क्योंकि पंचायत्स को जो है लैंड जो टैक्स कलेक्ट करने में बहुत ज़्यादा इशू होता है रेजिडेंशियल पा, पा, पार्सल से, और ऐसा इकोनॉमिक सर्वे 2017-18 ने बताया है कि जितना भी जो वैल्यू, जो पोटेंशियल है, उस पोटेंशियल का, पोटेंशियल टैक्सेस का सिर्फ 20% हाउस टैक्स का सिर्फ 20% ही मिल रहा है। तो अब सोचिए कि अगर सबके पास एक प्रॉपर टैगिंग होगी, क्लियर टाइटल्स अवेलेबल होंगे और ट्रांसपेरेंट लैंड वैल्यूएशंस होंगी, तो ये जो कलेक्शंस हैं ये इम्प्रूव हो जाएंगे। और अगर कलेक्शंस इम्प्रूव होती हैं तो ऑब्वियसली उन कलेक्शंस जो फ़ायदा होता है विलेजर्स का, जो प्रोविजन ऑफ पब्लिक सर्विसेज है वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव होगी। आप इसके फ़ायदे I hope समझ रहे हो, जितने भी फ़ायदे हैं स्वामित्व स्कीम के, ठीक है। एक फ़ायदा तो हो गया आपका, <coughs> पॉइंट से बता देती हूँ आपको स्कीम भी ताकि याद रहे। लीज इन लीज आउट करने के लिए एक फ़ायदा हो गया। दूसरा फ़ायदा हो गया अगर आपको लोन लेना है तब। तीसरा फ़ायदा हो गया आपको जो स्कीम्स हैं वो इम्प्लीमेंट करने में फ़ायदा होगा, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ स्कीम्स, क्योंकि आपके पास सारे रिकॉर्ड्स हैं, सब कुछ हैं, तो इजीली आप चीज़ें ले सक-, बांट सकते हैं, सब जो कर, कुछ करना है कर सकते हैं। उसके अलावा टैक्स कलेक्शन में आसानी होगी, ठीक है। तो ये मेजर चार पॉइंट्स आप दिमाग में रख सकते हैं। नेक्स्ट, ये मैं आपको समझा चुकी हूँ। फिर digitization of personal identity and agricultural land and now residential property will facilitate transparent transactions. जितने भी ट्रांजैक्शंस हैं वो काफ़ी हद तक ट्रांसपेरेंट हो पाएंगे। देन जितने भी नॉन फार्म रिलेटेड एक्टिविटीज़ आपको करनी है उसको बहुत फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि लैंड सप्लाई के जो कॉन्स्ट्रेंट्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, आपको ईजिली लैंड अवेलेबल रहेगा, सप्लाई आपको पता रहेगी कहाँ पर क्या लैंड है, किसका है, कैसे है, कैसे नहीं है। अगर नीति आयोग के हिसाब से जो 36% ऑफ टेनेंट फार्मर्स हैं वो लैंडलेस हैं एंड 56% है मार्जिनल लैंड ओनर्स। तो क्लियर टाइटल रिकॉर्ड से इनकी जो एक्सेस टू क्रेडिट है और इंश्योरेंस और सपोर्ट सर्विसेज है वो बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। डिजिटल रिकॉर्ड्स के साथ banks can lend freely without much documentation. Formal lease markets and digitization of personal records can lead to improved implementation of various schemes like PM Kisan, Fasal Bima, Rythu Bandhu, and they can be directed towards the cultivators instead of absentee landlords. अभी क्या हो रहा है, एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स को स्कीम्स मिल रही हैं, जो एक्चुअली जिनको ज़रूरत है, जो कल्टीवेट कर रहे हैं, उनको वो स्कीम्स अवेलेबल नहीं हो रही हैं। देन मेन चैलेंज इसका अगेन ये रिपीट किया गया है, to ensure state centre state coordination and smooth working of dispute redressal settlement systems. 490 words का पैसेज है, छोटा पैसेज है। इसमें देखिए द इशू इज कि अगर आप ये वाला पैराग्राफ देखें और अगर आप फर्स्ट वाला पैराग्राफ देखें, काफी हद तक चीजें रिपीट की गई हैं। इस तरह का पैसेज अगर एग्जाम में आ जाता है वो डील करना आप लोगों के लिए मुश्किल हो सकता है। किस तरह से आपको हर चीज़ कंसाइज करनी है, किस तरह से आपको पहले स्कीम समझानी है फिर उसके बेनिफिट समझाने हैं, तो ये आपको पूरा पैराग्राफ पढ़ के उसको समझ के ही आपको समझ में आ पाएगा कि किस तरह से आपको स्कीम समझानी है। तो please try to figure this out, ये काफ़ी ट्रिकी हो सकता है पैसेज, ठीक है।
तो बहुत सिंपल है। अब स्वामित्व स्कीम मैंने इसका टाइटल दिया है प्रेसी का। अगेन मैं बता रही हूँ कि title is compulsory, is very important, ठीक है। स्वामित्व स्कीम को किस तरह से बताया है, I think it's around 170 words का मैंने ये करा है, ठीक है। If I am not wrong this is around 170 words. तो the survey of villages and mapping with improvised technology in village area Svamitva scheme aims to survey all rural properties using drone and satellite to prepare GI based maps for each of the 6.6 lakh villages across India by 2023-24. एक ही लाइन में पूरी स्कीम समझा दी, ठीक है। एक ही लाइन में पूरी स्कीम समझा दी, पूरी जानकारी यहाँ से मैंने ली है, पूरी डेफिनेशन दे दी इसकी, क्या है ये स्कीम, इसका मेन पर्पस क्या है, ये विलेजेस सारी कवर करेगी बाय 2023। तो पूरा इसमें कहीं कहीं से कुछ कुछ उठा के मैंने पूरा एक लाइन में समझा दिया है। This comes with practice. Property cards will be provided to land owners on digital platforms और in hard copies. It will help. अब ये मैंने पूरी स्कीम बता दी कि मेजर मेजर पॉइंट्स क्या हैं स्कीम के। प्लीज रिमेंबर, प्रेसी का मेन आइडिया होता है पूरे जो मेन पैसेज है उसका आइडिया कन्वे करना। तो आपको ये पढ़ के ऑलमोस्ट वो सेम चीज समझ में आनी चाहिए जो पूरा पैसेज पढ़ के समझ में आई है। फिर it will help individual farmers to lease in and lease out the land confidently. It will help in accessing institutional credit which is constrained by the availability of land records. Almost 90% of agricultural land has already been mapped, which has helped in the implementation of PM Kisan Samman Nidhi. आपको अगेन बताया था, please do not miss out on data. Try not to avoid और मिस आउट ऑन डेटा। अगर आपको और भी जानकारी चाहिए तो प्रेसी की पहली क्लास हुई थी वो देखिए, आपको और भी पूरे रूल्स में समझा दूंगी प्रेसी के, उसमें समझाए हुए हैं। फिर हाउस टैक्स कलेक्शंस और local government bodies are limited to only 20% of the potential as per the Economic Survey 2017-18. Clear titles and transparent land evaluations will facilitate such collections. It will facilitate transparent transactions in land parcels. There will be no la-, land supply constraints in for non-farm related activities. <coughs> The survey requires signing of M O U, MOU between the Survey of India and the state government. Hence, inter-state coordination is the main challenge. बहुत सिंपल है, अगर आप ये पढ़ेंगे आपको सिंपल लगेगा, बट अगर आपको पैसेज दिया होगा और उससे कन्वर्ट करना होगा जिसमें आपको लग रहा है बहुत सारी information is, is being thrown at you and then you have to write a précis out of it, then it can become very difficult. बस प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड कि this takes some you know amount of your brains to write this, और आपको 1/3 में पूरा इसको करना है। मैं इसका वर्ड लिमिट, uh, भूल गई, but I think it was around 170, 1/3 ही था एग्जैक्टली, उससे थोड़ा बहुत ही आई थिंक 10% का ऊपर होगा, दैट्स इट। अदरवाइज, uh, ये आप लोगों का रहेगा।
आई होप आपको समझ में आया हो किस तरह से ये, क्या ये स्कीम है। ये स्कीम भी मैंने इस बहाने से कवर करवा दी और एक ट्रिकी पैसेज भी आपको कवर करवा दिया कि एक ट्रिकी पैसेज का प्रेसी कैसे करना है। ठीक है, अब मैं आपके साथ चार मेजर योजनाएँ डिस्कस करने वाली हूँ जो कि आपकी ये जीओवी वेबसाइट पे फाइनेंस मिनिस्ट्री की दी हुई थी, financial services dot G O V dot in. इसमें जो चार मेन फाइनेंस की स्कीम्स हैं वो मैं आप लोगों के साथ कवर कर रही हूँ और वो स्कीम्स आप कहीं भी मेंशन भी कर सकते हैं। तो सबसे पहली स्कीम है, सबसे सिंपल स्कीम है, 2015 में आई हुई पीएम जनधन योजना। सारी स्कीम्स पढ़नी है तो आप इस लिंक पे क्लिक कर सकते हैं, इस पर आपको सारी स्कीम्स मिल जाएंगी। तो इसका मेजर एम क्या है? It is a national mission on financial inclusion. Jan Dhan में आपको पता है खाते खुले थे, ये एक तरह से अकाउंट ओपनिंग स्कीम है। ठीक है, बेसिक एम है इसका अकाउंट्स खोलना। It is to provide banking to the unbanked. ठीक है, बैंकिंग टू द अनबैंक्ड। ये अगर आप इतना भी टर्म याद रखते हैं तो आपको काफ़ी चीज़ें याद हो जाएंगी जनधन के बारे में। यूनिवर्सल एक्सेस प्रोवाइड करना और at least one basic bank account हो हर हाउस होल्ड के पास, हर हाउस होल्ड के पास बेसिक बैंक अकाउंट हो, हर हाउस होल्ड में किसी सबके पास फाइनेंशियल फाइनेंशियल लिटरेसी हो, क्रेडिट के लिए एक्सेस हो, मतलब जाके अगर लोन वगैरह कुछ लेना है उसका वो एक्सेस हो, इंश्योरेंस एंड पेंशन फैसिलिटी हो। ठीक है, इन दिस जिसके पास सेविंग अकाउंट नहीं है वो अकाउंट खुलवा सकता है बिना किसी मिनिमम बैलेंस की रिक्वायरमेंट के। और अगर वो सेल्फ सर्टिफाई करते हैं कि उनके पास ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट्स नहीं है तब भी वो एक स्मॉल अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। और जहाँ पे भी बैंकिंग बैंक ब्रांचेज अवेलेबल नहीं है, बैंक ब्रांचेज जहाँ नहीं है वहाँ पर आप बैंक ब्रांच किसी बैंक ब्रांच में जाके खुलवा सकते हैं, अदरवाइज आपको बैंक मित्रास, बैंक मित्र, मित्र मतलब मित्र तो पता ही होगा, friends are deployed for bank branchless banking. In addition they receive a, ये सारे तो आपको बेनिफिट्स हैं। इस बेनिफिट के अलावा एक रुपे डेबिट कार्ड मिलता है और उस डेबिट कार्ड के साथ आपको इनबिल्ट एक्सीडेंटल इंश्योरेंस मिलता है दो लाख रुपए का, और इसके साथ आपको ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी भी मिलती है। अगर आप छः महीने तक सही क्रेडिट हिस्ट्री मेंटेन करते हैं, अकाउंट मेंटेन करते हैं, तो आपको ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिलेगी। ओवरड्राफ्ट क्या होता है कि मान लो आपके अकाउंट में इस समय दस हज़ार रुपये हैं, आप उससे थोड़ा सा ज़्यादा कुछ परसेंटेज होता है, जैसे बारह हज़ार रुपये निकाल सकते हैं और वो दो हज़ार रुपये का जो बैलेंस है वो बाद में आप पे कर सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा और eligible account holders can access through by the bank account personal accident insurance cover. और इसके अलावा जितने भी ये स्कीम्स हैं, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, और लाइफ इंश्योरेंस कवर प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और अटल पेंशन योजना, इसके अंडर जितने भी पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस या लाइफ इंश्योरेंस या मिनिमम पेंशन है, वो सारी स्कीम्स आप जनधन योजना जो अकाउंट है उसके थ्रू आप एक्सेस कर सकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट। और ये तीनों स्कीम्स ही हम आज ही के आज डिस्कस कर लेते हैं। बहुत सिंपल है, ज़्यादा कुछ टफ नहीं है। फिर पीएम जीवन ज्योति बीमा योजना, सुरक्षा बीमा योजना, ये एक साथ याद रखने में बड़ा फायदा होता है, ठीक है। जब मैं अपना भी तैयारी कर रही थी तब मैं इसको ऐसे ही याद किया था, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। इसके लिए एलिजिबिलिटी एज क्या है? 18 टू 50 इयर्स जीवन ज्योति के लिए, और सुरक्षा के लिए है 18 टू 70 इयर्स, ठीक है। <coughs> दोनों में जो रिस्क कवरेज है वो मेनली 2 लाख रुपए है, इसमें भी 2 लाख रुपए है, लेकिन इसमें जो है डेथ हो, डेथ पे ही मिलेगा, ओनली डेथ के केस में मिलेगा, और डेथ भी किसी भी रीजन से, एनी रीजन से डेथ होती है तो मिलेगा। सुरक्षा में क्या है, सुरक्षा प्रोवाइड हो रही है, जीवन ज्योति है, मतलब जीवन की ज्योति जब तक नहीं जलेगी, इस तरह से याद रख सकते हैं। बहुत सिंपल, मैं ऐसे याद रखती थी कि जब तक जीवन की ज्योति है तब तक है, तो मतलब सिर्फ डेथ के केस में है ये, और एनुअल मिलेगा आपको इसमें, एनी रीजन से आपकी डेथ, किसी की डेथ होती है तो मिलेगा। सुरक्षा में सिर्फ सुरक्षा के लिए है, जीवन तक नहीं है, सुरक्षा के लिए तो 2 लाख एक्सीडेंट के केस में मिलेगा, एक्सीडेंटल की डेथ के केस में, या फिर आपकी अगर किसी की फुल्ली डिसेबल, फुल डिसेबिलिटी के केस में। और अगर पार्शियल डिसेबिलिटी होती है तो सीधा सीधा पार्शियल हाफ कर दो, 1 लाख में पार्शियल डिसेबिलिटी के केस में मिलेगा। प्रीमियम सिंस ये जीवन ज्योति है तो देखिए जीवन जीवन ज्योति दो बार आ रहा है तो इसमें 330, ऐसे मैंने याद रखा हुआ था, पर्सनल बता रही हूँ अपना, तो इसका प्रीमियम जो है 330 रुपीज़ है, मतलब 11 रुपये पर मंथ, और इसका 12 रुपये पर एनम, मतलब एक रुपये पर, आ, एक रुपये पर मंथ। नहीं, ये 330 ग्यारह रुपये पर मंथ नहीं होगा, जो भी है मतलब ये 330 रुपये है, और ये एक रुपये पर मंथ के हिसाब से 12 रुपये साल का है। ये पता नहीं ये ठीक है, ओके। तो ये आपका सिंपल हो गया। एक बार फिर से समराइज कर देती हूँ, 18 टू 50, 18 टू 70, 2 lakh in case of death any reason, इसमें 2 लाख एक्सीडेंटल डेथ फुल डिसेबिलिटी और 1 लाख पार्शियल डिसेबिलिटी। प्रीमियम 330, प्रीमियम 12 रुपये, बहुत सिंपल है। देन अटल पेंशन योजना की हम बात करें तो इसमें क्या मिलेगा, पेंशन मिलेगा, नाम में पता चल रहा है पेंशन मिलेगा आपको। ओपन ऑल सेविंग बैंक और post office saving bank account, और इसके लिए जो एज लिमिट है वो आपको याद रखनी पड़ेगी, 18 टू 40 है।
एंड कॉन्ट्रीब्यूशन इसमें अलग अलग बेस्ड ऑन पेंशन अमाउंट। आप पेंशन अमाउंट फिक्स कर सकते हैं एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार। एक हज़ार से पाँच हज़ार के बीच में जो भी आप पेंशन अमाउंट फिक्स करेंगे उसके हिसाब से आपको प्रीमियम देना पड़ेगा। एंड इसके लिए जो आपकी रिटायरमेंट एज है एक तरह से एलिजिबल होने की, जब आपको पेंशन मिलनी शुरू होगी वो एज है सिक्सटी ईयर्स की एज है। सिक्सटी ईयर ओल्ड हो जाएंगे तो पेंशन मिलनी शुरू हो जाएगी और पेंशन मंथली पेंशन मिलेगी इसमें सब्सक्राइबर को। एंड आफ्टर हिम अगर मान लो सिक्सटी, अ, वो उसकी डेथ हो जाती है तो उसके स्पाउस को मिलेगी, और जब दोनों की डेथ हो जाती है तो पेंशन कॉर्पस जो भी मतलब उसमें अमाउंट होगा वो एक्यूमुलेटेड होगा, जो भी सिक्सटी की एज तक एक्यूमुलेटेड होगा वो नॉमिनी को मिल जाएगा, जैसे उसको कोई बेटा है बेटी कुछ भी हो तो उसको मिल जाएगा। और अगर प्रीमेच्योर डेथ हो जाती है सब्सक्राइबर की तो गवर्नमेंट ने ऑप्शन दिया है कि जो स्पाउस है, मान लो किसी की डेथ हो जाती है थर्टी की एज में किसी की डेथ हो जाती है तो स्पाउस उसका सिक्सटी की एज तक जो है कंटिन्यू कर सकता है अटल पेंशन योजना को, अ, तो और उसके बाद जो भी बेनिफिट्स हैं वो तो उसको मिलेंगे ही मिलेंगे पेंशन के, ठीक है। ये बहुत सिंपल अटल पेंशन योजना भी। तो आपकी चार योजनाएं कवर हो गई, एक और योजना कवर हो गई साथ में। I hope these lessons are beneficial. अब एग्जाम में बहुत कम टाइम बचा है, आई होप आपका टीयर टू बहुत अच्छा हुआ हो और uh, पढ़ते रहिए साथ साथ। बहुत लंबे लेसन मैं इसलिए नहीं बना रही क्योंकि बहुत कम टाइम बचा है, तो आप जल्दी जल्दी काफ़ी छोटे छोटे टाइम में काफ़ी सारी चीज़ें आप रिवाइज कर लें। And thank you so much for being here with me. Divya dot Sharma three eight मेरी इंस्टाग्राम आई डी है, मुझे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, अपने पेपर्स चेक करवा सकते हैं। उसके अलावा मेरी, अ, नॉर्मली मैं काफ़ी चीज़ें डालती रहती हूँ स्टोरीज़ वगैरह पे, वो मेरे साथ शेयर कर सकते हैं एग्जाम से रिलेटेड। तो, अ, all the best to all of you, keep preparing very hard and, uh, good bye, take care.